Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ आर्थी टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्या में आप जानेंगे टेली प्राइम में कंपनी सेलेक्ट करना, उसे चेंज करना, और कंपनी को डिलीट करना इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको बताया था कि नई कंपनी कैसे बनाते हैं साथ ही टेली स्टार्ट करना, कंपनी को बंद करना, टेली बंद करना और अन्य कुछ महतुपून बातों के बारे में भी बताया था आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिला दें कि सिर्फ वीडियो देखने से लाब नहीं होगा यदि आपको इस वीडियो का सही लाब उठाना है तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह दो-तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें चली अब शुरू करते हैं आज का अध्याय यहां हमने टैली स्टार्ट कर लिया है टैली स्टार्ट होते ही बाइ डिफॉल्ट हमें एक कंपनी खुली हुई दिखाई पड़ रही है यह वो कंपनी है जो हमने टैली में सबसे पहले बनाई थी आगे बढ़ने के पहले company पर mouse से क्लिक करके कुछ options और उनके shortcuts के बारे में समझ लेते हैं create से आशय है company creation से इसकी सायता से tally में नई companies बनाई जाती हैं और इस option का उप्योग हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं alter से तातपर है company alteration से इसकी सायता से tally में हमने जो companies बना रखी है उन्हें बनाते समय हमने जो details दी थी उसमें अगर कोई changes करना हो या कुछ नया जोड़ना हो या हटाना हो तो वो इस option की सायता से कर सकते हैं change से आशय है change companies जब tally में एक से ज्यादा companies open होती है तो हम जिस company में काम कर रहे होते हैं यदि उसकी बजाए किसी दूसरी company में काम करना हो तो इस option का उप्योग करते हैं इसकी shortcut की है F3 select से तातपर्य है select company से और इसका उप्योग tally में बनी हुई किसी भी company को open करने के लिए किया जा सकता है और इसकी shortcut की है alter और F3 shut का आशा है shut company से यानि close company से जैसा कि इसके नाम से ही इस पश्ट है इसका उप्योग हम किसी company को बंद करने के लिए करते हैं और इसकी shortcut की है control और F3 इसका उप्योग हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं skip की से वापस gateway आफ टैली पर चलते हैं यहाँ पर हम आपको एक खास बात बता दें कि जब ही आप alter प्रेस करते हैं तो उससे संबंधित जितने भी shortcut की हैं वो right बटन बार में दिखाई पड़ती है इसी तरह जब आप control प्रेस करते हैं तो उससे संबंधित shortcut कीज दिखाई पड़ती हैं इसका फायदा ये है कि यदि आप shortcut कीज भूल गए हों तो इस तरह से उन्हें आसानी से देख सकते हैं इन्हें देखने का एक तरीका और है यहाँ दिखाई दे रहे arrow के निशान पर क्लिक करें और यदि आप चाहें तो इन options पर mouse से क्लिक करके भी उनका उप्योग कर सकते हैं तो चलिए काम आरंब करते हैं यहाँ एक company पहले से ही open है दूसरी company open करने के लिए alter और F3 keys एक साथ press करें देखिए select company वाली screen आ रही है हम अप यह down arrow key से उस company के नाम पर जाएंगे जिसे open करना है और enter press करेंगे यह सीधे उस company के नाम पर mouse से क्लिक करके enter press करेंगे यह देखिए हमारे दौरा select की गई company open हो गई है और वो bold अक्षरों में भी दिखाई दे रही है आपको फिर से याद दिला दे जब भी हम tally में कोई काम करेंगे तो वो काम जो company bold अक्षरों में दिखाई दे रही है याने active है उसमें होगा चलिए आप change company option को समझ लेते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं अभी जो companies open है उसमें से जो company active है उसके स्थान पर यदि आप कोई दूसरी company active करना चाहते हैं तो mouse से उस company पर click करें ऐसा करते ही active company change हो जाएगी या फिर आप F3 की press करें ऐसा करते ही change company वाली window आएगी list of companies में से वो company से लेक्ट कर लें जिसमें आप काम करना चाहते हैं और enter press करें यहां हम आपको एक महतुपुन बात बता दें जब आप टैली में किसी company में काम कर रहे हैं जैसे कि अभी हम इस company में हैं और हमने day book देखने के लिए के press किया day book के बारे में हम आपको आगे की वीडियो में समझाएंगे यह देखिया यहां पर day book open हो गई है और यदि आप इस दौरान भी select company, shut company, change company, आदी options का उप्योग करना चाहें तो कर सकते हैं चलिए अब alter option को समझ लेते हैं उसके लिए पहले जरूरी है कि आप जिस company को alter करना चाहते हैं वो open हो यानि यहां दिखाई पड़ रही हो और यदि open ना हो तो उसे select company की सहायता से open कर लें ध्यान रखें alter option सिर्फ gateway of tally की screen पर ही काम करता है यदि आप gateway of tally पर हैं तो ठीक वरना escape की press करते हुए gateway of tally पर आ जाएं यहां company पर click करें और down arrow key से alter पर जाकर enter press करें alter company की screen आ जाएगी list of companies में से वो company select करके enter press करें जिसे आप alter करना चाहते हैं यह देखिए company alteration window आ गई है और वो सभी details दिखाई पड़ रही है जो हमने company बनाते समय दी थी अब यहां से आप जो भी changes करना चाहते हैं या जो भी नया जोड़ना चाहते हैं या कुछ हटाना चाहते हैं वो कर सकते हैं हम यहां पर अपना pin code बदल रहे हैं और यहां अपनी website का नाम डाल रहे हैं आगे हमें कोई change नहीं करना इसलिए इस window को accept करने के लिए Ctrl और A की इसको प्रेस करेंगे चलिए अब हम इस वीडियो का आखरी option भी देख लेते हैं माल लीजे आप टैली में बनी किसी company को स्थाई रूप से हटाना चाहते हैं यानि delete करना चाहते हैं वो open हो यानि यहां दिखाई पढ़ रही हो चलिए आगे बढ़ते हैं यदि आप gateway of tally पर हैं तो ठीक और यदि आप कहीं और हैं तो gateway of tally पर आकर पहले company और फिर alter पर जाना होगा alter company की screen आ जाएगी लिस्ट of companies में से उस company का नाम सेलेक करें जिसे आप delete करना चाहते हैं और enter प्रेस करें company alteration screen आ जाएगी अब यहां पर एक महतुपून बात समझ लें कि किसी भी company को बहुत सोचने समझने के बाद ही delete करें यदि आपने company में कोई lasers बनाय हुए हैं या कोई transaction record किये हुए हैं तो एक बार company delete होने पर उस company का पूरा record चला जाएगा और फिर आप उसमें से कुछ भी recover नहीं कर पाएगे company delete करने के लिए company alteration window पर alter और D एक साथ प्रेस करें इस तरह की एक चोटी window आएगी यदि आप company delete करना चाहते हैं तो why या enter प्रेस करें ऐसा करते ही फिर एक window आएगी जिसमें आपस वापस confirm किया जा रहा है कि क्या आप company delete करना चाहते हैं yes के लिए why प्रेस करें ऐसा करते ही company हमेशा के लिए delete हो जाएगी हम सिर्फ समझने के लिए ये काम कर रहे थे वास्तव में हमें इस company को delete नहीं करना है तो हम no के लिए and press कर रहे हैं escape की से वापस gateway of tally पर चलते हैं और जो भी companies खुली हुई हैं उन्हें control और f3 की साहता से बंद कर देते हैं और अब आखिर में tally से बाहर आने के लिए याने quit करने के लिए control और q की को एक साथ प्रेस करेंगे दोस्तो हर वीडियो में हम कुछ नई बातें विस्तार से बताते हैं और बाद में short में उनका उप्योग करते हैं यदि आप चाहते हैं कि कुछ भी उप्योगी सीखने से आप वन्चित न रह जाए तो क्रपया सभी वीडियो को क्रमानुसार ही देखें इस वीडियो में हमने आपको बताया कि किसी company को alter और delete कैसे करते हैं और साथ ही बताया select company और change company के बारे में अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टैली में लेजर बनाते समय सही ग्रूप का निर्ने चार्ट अफ अकाउंट्स की साहता से कैसे करें